हाय स्टूडेंट्स, शेफ संजीव आज फिर से मेरे साथ हैं और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं हमारे शिप के अंदर, गैली के अंदर किस प्रकार से पोजीशंस होती हैं, कौन-कौन से डिपार्टमेंट होते हैं और वहाँ पे जो काम करते हैं किस तरीके से वो सारे के सारे काम करते हैं। तो संजीव, सबसे पहला क्वेश्चन है, जो हमारी पोजीशंस होती हैं किचन के अंदर शिप में, वो किस प्रकार से होती हैं?
जैसे कि शायद मैंने पहले भी वीडियो में बताया था, सबसे पहले जॉब ट्रेनिंग से स्टार्ट होता है।
हाँ।
जॉब जो जो हमारे ट्रेनीज होते हैं वो होते हैं, उसके ऊपर कॉमी होते हैं, उसके ऊपर आपका D C D P, C D P, फिर जूनियर शू शेफ, फिर शू शेफ, फिर सीनियर शू शेफ, फिर हमारे सी डी सी होते हैं जो शेफ the cuisine होते हैं।
हम्म, हाँ। हाँ, ओके। हाँ। हाँ। और सेक्शंस कौन-कौन से होते हैं हमारे?
सेक्शन अगर आप फर्स्ट आप स्टार्ट करें तो वेज प्रेप, सबसे पहले आपका वेज प्रेप सेक्शन होता है।
हाँ।
potato man होता है जिसका पटेटो रूम होता है अलग से आपका।
ओके। हाँ हाँ।
फिर अपना एक और सूप सेक्शन होता है, वे आपका वेज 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 प्रेप होता है, सूप सेक्शन होता है, सॉस सेक्शन होता है, रोस्ट सेक्शन होता है, और आपका एक हमारे एपिटाइज़र्स होते हैं, ये एपिटाइज़र्स है, बेकरी है, पेस्ट्री है, ये pantry होते हैं, Buffet, leader Buffet अलग होता था।
ओके। हाँ। ठीक है। ठीक है। ओके। एपेटाइज़र। हाँ। हाँ, पेंट्री हो जाता होगा, पे, pantry, buffet. Okay. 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 तो जैसे हमारे इंडिया में हमारे तंदूर, चाइनीज़ अलग हो जाता है, हमारे जो बुफे होते हैं अलग हो जाते हैं, सेम उसी प्रकार से शिप के अंदर भी अलग अलग सेक्शंस हो जाते हैं। अब यहाँ पे अ, क्या हर डिपार्टमेंट में शू शेफ होता है?
नहीं, हर डिपार्टमेंट में शू शेफ नहीं होता। यहाँ पे यहाँ पे हर डिपार्टमेंट में एक सी डी पी होता है, प्लस उन सबको ही हैंडल एक शू शेफ करते हैं जो पूरे गैली को टेक ओवर करते हैं, और प्लस एक लीडो के शू शेफ होते हैं जो लीडो को टेक ओवर करते हैं।
ओके। हाँ। ठीक है। अभी जैसे हमारे इंडिया में तो आप देखेंगे तो हर एक सेक्शन में एक शू शेफ, एक जूनियर शू शेफ होता है, पर वहाँ हर सेक्शन में एक सी डी पी, मैं बोलूँ एक एक सबसे मेन पोजीशन हो जाती है, उसके अंडर सारे के सारे लोग काम कर रहे होते हैं।
काम
ओके। तो जो जो रिक्वेजिशंस हम बनाते हैं, जैसे हम लोग इंडेंटिंग बोलते हैं, तो वो शिप में कौन करता है?
वो रिक्विजिशंस पहले तो शिप में ऑलरेडी सेट रहता है, क्योंकि वहाँ पे एक साइक्लिक मेन्यू होता है पर वीक का, या जो भी हमारा अमेरिकन टेबल के हिसाब से मेन्यू होता है वो सेट रहता है, तो वो हमारे शू शेफ सेट करके रखते हैं।
हाँ हाँ हाँ। हाँ।
बाकी अगर आपको कुछ भी ऐड ऑन कराना होता है तो वो इंडेंट जो होता है वो सी डी पी अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से डालता है।
हाँ। हाँ। तो सी डी पी का मतलब एक बोल सकते हैं ये जॉब है।
ये जॉब है सी डी पी का।
ठीक है। और commis three, commis two, commis one, ये किस तरीके से काम कर रहे होते हैं?
कोई commi three commi two वहाँ पे नहीं होता, बस डायरेक्ट एक कॉमी पोस्ट होता है और ट्रेनिंग होता है, तो बस वो अपना डायरेक्ट जो भी उनको सी डी पी गाइडलाइन देता है, जैसे आप सॉस सेक्शन में आपने बताया कि भाई सॉस में आज हमारा ये वाला मेन्यू आपको ये बनाना है, तो वो उन्हीं गाइडलाइंस को फॉलो करता है, प्लस जो भी हमारी स्टैंडर्ड रेसिपीज़ होती हैं उनके थ्रू आउट जाके वो काम पूरा करता है।
ठीक है। हाँ। हाँ। हम्म। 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 तो जो भी रेसिपीज़ वगैरह होती है वो ऑलरेडी सेट होती है, तो उनको ही देख के हम लोग सारा काम कर रहे होते हैं।
वो ऑलरेडी सेट होती है। बिल्कुल।
अब जैसे इंडिया शिप के अंदर एक होता है जिसको कि हम लोग पोटैटो मैन बोलते हैं, जिसका कि काम दिन भर आलू ही काटना होता है, आलू को काटना, छिलना, उसकी अलग अलग प्रकार की प्रिपरेशन करना, उसके बारे में थोड़ा बताइए क्योंकि अधिकतर लोगों को वो पता नहीं होगा।
जी। हाँ, पोटैटो मैन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, क्योंकि वो पूरा भी जितना भी शिप पे सारे जगह पे पोटैटो के हमारी प्रिपरेशन यूजेस होने होते हैं, वो सारा पोटैटो मैन ही यूज़ करता है। तो वहाँ पे हाथ से तो कोई काम होता ही नहीं पोटैटो मैन के लिए।
हाँ।
पील वगैरह करना तो पोटैटो पीलर्स होते हैं बड़े बड़े, वो पहले पोटैटो को अच्छे से वॉश करके फिर पोटैटो पीलर में डालता है, फिर वहाँ पे पोटैटो को पील करता है।
हम्म।
उसके बाद जिस भी सेक्शन की जिस हिसाब से कटिंग की रिक्वायरमेंट होती है वो उनको कट करके देता है।
हाँ हाँ। ओके ठीक है, तो मतलब बोले तो मतलब दिन भर उसका आलू में ही ख़त्म हो जाता आलू।
हाँ, उसका पूरा दिन, उसका पूरा एट आवर्स का जो शेड्यूल होता है ड्यूटी का, वो सिर्फ पोटैटो में ही फिनिश होता है।
हाँ। ओके, अभी जैसे अ, अभी वहाँ पे कौन कौन सी सर्विसेज हम लोग देते हैं? एक तो ब्रेकफास्ट हमारी हो जाएगी।
हमारा ब्रेकफास्ट होता है, जैसे हमारा जो नॉर्मली सी डेज होते थे, मतलब जिनमें हमारे को पोर्ट पे नहीं रुकना, आज पूरा दिन सी में ही रहना है, तो उस दिन हमारा ब्रंच होता था।
हाँ हाँ। हम्म। हाँ। ठीक है।
तो जैसे कि मैं गैली में था तो ब्रंच होता था, ब्रंच के बाद में हमारा फिर सीधा डायरेक्ट हम लोग डिनर करते थे, देते डिनर सर्व कराते थे।
ओके। ठीक है।
और जब हमारा शिप पोर्ट पे लगता था तो उस दिन हमारा ब्रेकफास्ट होता था।
हम्म।
और लंच तो सबके लिए ओवरऑल पूरे शिप पे लीडो टेक केयर करता है।
हाँ, लीडो क्या है ये लीडो?
और ये लीडो एक ट्वेंटी फोर आवर्स मतलब आपका डाइनिंग है, बुफे, ट्वेंटी फोर आवर्स का बुफे है।
बुफे। हाँ।
मतलब उसमें अगर आपका ब्रेकफास्ट फिनिश होता है तो आपका सडनली लंच लग जाता है, लंच फिनिश होता है तो आपका ये हाई टी लग जाती है, हाई टी ख़त्म होता है तो डिनर लग जाता है।
ओके,
ऐसे वो ट्वेंटी फोर आवर्स स्टार्ट रहता है।
मतलब कि लीडो के अंदर, लीडो एक आप बोल सकते हैं एक डिपार्ट डिपार्टमेंट नहीं बोलेंगे, एक तरीके से बैंक्वेट आप लगा लीजिए इंडिया के हिसाब से, जिसमें कि चौबीस घंटे आपको खाना कुछ ना कुछ मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है, एक सर्विस बंद होगी तो दूसरी चालू हो जाएगी। अ, संजीव, थोड़ा सा फूड के बारे में बताइए, किस तरीके के खाना वहाँ पे होता है, ताकि थोड़ा आइडिया हो जाए हम लोगों को।
हाँ, फूड सर गैली में तो प्री प्लेटेड फूड जाता है। जैसे डिनर के टाइम पे सारी चीज़ों को प्री प्लेटेड, जैसे जो भी आपका स्टेक्स है, सालमन फिश है आपका, इंडियन की तरफ से, वेज कुक की तरफ से जो भी mash potato, vegetables, sauce section की तरफ से जो भी प्रोवाइड सॉस होता है उस डे का मेन्यू के हिसाब से, तो आपका पूरा फूड प्री प्लेटेड फूड जाता है।
ठीक है। हम्म। हाँ। हाँ। हम्म। हाँ।
आपके बेन मैरी में पूरे आपके इंग्रेडिएंट्स होते हैं, आपका पूरा फूड बना होता है।
ओके।
और जो भी वेटर आपके पास आता है या स्टीवर्ड जो भी आता है वो आपको बताता है कि शेफ़ ये फूड चाहिए, तो वो हम प्री प्लेटेड फूड करके देते थे उसको।
हम्म। Thank you very much Sanjeev, आपने काफ़ी सारी चीज़ें बताई, कई नए सेक्शंस के बारे में स्टूडेंट्स को मालूम पड़ेगा और होपफुली उनके लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा जो भी अपनी जर्नी बाद में शिप के अंदर स्टार्ट करना चाहते हैं। तो फिर हम एक और वीडियो भी शूट करेंगे आने वाले समय में, जो कि आपको मिल जाएंगी। बाकी पुरानी वीडियोज़ है, पूरी ये शिप जॉब एक्सपीरियंस के ऊपर एक पूरी आप वो सीरीज़ चल रही है, आप सारी वीडियोज़ ज़रूर देखिएगा जो कि शेफ संजीव के साथ हम लोग कर रहे हैं। आपको काफ़ी अच्छा डेप्थ में वहाँ से नॉलेज मिल जाएगा। जय हिंद।